पहली बार संबंध बनाते हुए लड़कियों के दिमाग में क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, वो क्वेश्चन भी बताऊंगी और उनके आंसर भी बताऊंगी। तो आपको क्या करना है, वीडियो को पूरा देखना है। तो सबसे पहले सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं जो जनरली लोगों के मन में भी आता है और लड़कियों के मन में। तो तो फर्स्ट क्वेश्चन इज़ कि जो योनि है उसके अंदर से खून निकलेगा, मतलब कि ब्लीडिंग होगी, क्या ऐसा होगा, क्या ऐसा ज़रूरी है, और नहीं हुआ तो ऐसा सब कुछ, राइट। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि योनि में से खून निकलता क्यों है, क्योंकि एक झिल्ली सी होती है वो स्ट्रेच हो जाती है जब हम संबंध बनाते हैं, या फिर वो क्या है कि वहाँ से टीयर हो जाती है, फट जाती है, उसकी वजह से क्या होता है, खून निकलता है। लेकिन ये खून निकलना सबके साथ होना ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर आपके दिमाग में ये है, आप एक लड़की, आप ये सोचते हैं कि अगर मेरी गर्लफ्रेंड या मेरी वाइफ के साथ मैंने पहली बार संबंध बनाया और खून नहीं निकला तो इसका मतलब ये है कि उसने पहले संबंध बनाया हुआ है, तो ये उस चीज़ का प्रूफ बिल्कुल नहीं है। इसके बारे में मैं अलग से भी एक वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, उसमें पूरी डिटेल में इसके बारे में बात की, आप वो देख सकते हैं। तो यहाँ सिर्फ एक बात है, अगर आ रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, नहीं आ रहा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अनलेस और अनटिल वो किसी संक्रमण या इन्फेक्शन की वजह से नहीं होना चाहिए, तो सब कुछ नॉर्मल है, उसके बारे में ज़्यादा सोचने की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके बाद अगला डाउट, अगला क्वेश्चन क्या होता है कि जो योनि है वो क्या इतनी ज़्यादा खुल और बंद हो जाएगी, ऐसा मतलब कि नॉर्मल है ये चीज़, कैसा होगा मेरे साथ, मुझे दिक्कत हो जाएगी या बिल्कुल फट जाए या कुछ भी ऐसा, ऐसी ऐसे क्वेश्चन, राइट। तो मैं आपको ये बता दूं कि आपकी योनि में इतनी कैपेसिटी है कि वो एक ढाई से तीन किलो के बच्चे को जन्म दे सकती है नॉर्मली। तो फिर ये सब चीज़ें तो बहुत सिंपल है उसके लिए, बहुत नॉर्मल है उसके लिए, तो वो सब तो वो कर ही सकती है। तो उसके लिए आपको इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा कुछ एबनॉर्मल कुछ दिक्कत आपको उससे नहीं होगी, वो सब कुछ नॉर्मल है। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या होता है कि क्या हमें दर्द, डरावना ऐसा फील होगा या फिर हमें अच्छा फील होगा, या वो डीप फीलिंग जो होती है जो सब बताते हैं कि संबंध बनाते हुए होती है वो होगी या नहीं। तो First Time में अगर आप ये सब कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कुछ गोल सेट कर रहे हैं, तो ये मेरी राय है आपके लिए कि कुछ गोल्स बना के मत जाओ, किसी की सुन करके कुछ अपनी ऐसी थ्योरी बना के मत जाओ कि हम ऐसा ऐसा करेंगे तो ये ये होगा, क्योंकि ऐसा ज़रूरी नहीं है वो हो, वो मैसी हो सकता है। और पेनफुल कब हो सकता है, पेनफुल वैसे नहीं होना चाहिए, पेनफुल कब हो सकता है कि जब आप ये दिमाग में बिठा ले। जो लड़कियां हैं, जो गर्ल्स हैं, उनके लिए पेनफुल होता है, क्यों? क्योंकि वो दिमाग में ये चीज़ें सोच लेती है, उसके बाद जो नीचे का सारा पार्ट होता है ना उसको वो मतलब कि स्ट्रेच करके रखती है, उसको रिलैक्स नहीं करती, वो मेंटली वो चीज़ें होती है। तो अगर आप रिलैक्स रहेंगी, अपने उस पार्ट को रिलैक्स रखेंगी तो आपको दर्द नहीं होगा। तो उस तरफ सोचने की ज़रूरत नहीं है, और दूसरी तरफ ये सोचने की ज़रूरत नहीं कि वो परफेक्ट होना चाहिए, वो ऐसा होना चाहिए, वो जैसा हमने वीडियो में देखा था वैसा होना चाहिए। नहीं, सबका अपना अलग-अलग होता है और सबका अपना परफेक्ट होता है। और अगर First Time परफेक्ट नहीं भी है तो इट्स ओके, आप धीरे-धीरे एक दूसरे को समझिए और धीरे-धीरे उन चीज़ों को आगे बढ़ाइए और परफेक्ट कीजिए, ओके। तो उसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। उसके बाद अगला क्वेश्चन कि अगर मुझे पीरियड्स हो गए तो क्या मैं संबंध बना सकती हूँ? तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि बना सकते हैं या नहीं बना सकते, तो बना सकते हैं आप, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका First Time है तो मैं रिकमेंड करूँगी कि ऐसा पहले दो दिन तो मत कीजिएगा, क्योंकि पहले ही आपके शरीर के साथ बहुत सारी चीज़ें उस टाइम पे हो रही होती हैं और उसके साथ साथ आप अगर संबंध बनाने की मैस को भी जोड़ देंगे, खिचड़ पिचड़ मच जाएगी सब कुछ, और फिर आपको वो संबंध बनाने के एक्सपीरियंस के साथ आपका दिमाग उसको जोड़ ले कहीं और फिर आपको संबंध बनाना भी अजीब सा ना लगने लगे, इसीलिए सिर्फ मना है, अदरवाइज आप सब कुछ कर सकते हैं। और अगर आप ये सोच के पीरियड्स के टाइम पे संबंध बनाना चाहते हैं कि उस टाइम पे आप गर्भवती नहीं होंगे, तो ये दिमाग से ख्याल है ना जो अपना निकाल देना, ऐसा नहीं है। पीरियड्स के टाइम पे संबंध बनाने से भी गर्भवती हो सकते हैं। तो अगर आप बनाते हैं तो आपको पूरी प्रोटेक्शन के साथ वो चीज़ें करनी चाहिए, ये सजेशन है आपके लिए। उसके बाद एक क्वेश्चन होता है कि जो मैं ये नहीं चाहती कि मैं गर्भवती हूँ तो उससे रिलेटेड जो दवाई गोली है वो सब कुछ मैं लेकर रखूँ या फिर बहत्तर घंटे वाली गोली लूँ या क्या करना चाहिए मुझे उस टाइम पे। तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आप पहली बार करने जा रहे हैं, वो पार्टनर आपके लिए न्यू है, आप उनके लिए न्यू हैं, कोई भी इन्फेक्शन ना हो और दोनों आप किस चीज़ से बच सके, गर्भावस्था से भी बच सके, तो उसके लिए जो बेस्ट सॉल्यूशन है वो कॉन्डम है। अगर आप उसको अच्छी तरह से ढंग तरीके से यूज़ करते हैं तो 98% से भी ऊपर चांसेस है कि वो आपको बचाएगा प्रेगनेंसी से भी और साथ ही साथ इन्फेक्शन से भी, हर तरह के इन्फेक्शन से, जो कि जानलेवा इन्फेक्शन भी हो सकते हैं, संबंध बनाने से जुड़े हुए इन्फेक्शन भी हो सकते हैं, जो कि एक पार्टनर से दूसरे पार्टनर में ट्रांसमिट हो जाते हैं, चले जाते हैं, तो वो सब चीज़ों से आपको बचाएगा। तो आपको कॉन्डम तो बिल्कुल इस्तेमाल करना ही चाहिए, वो मेरी तरफ से राय है कि वो बेस्ट है और बहुत सारे डॉक्टर्स भी यही रिकमेंड करते हैं। तो ये सब कुछ डाउट्स जो मैंने सोचे कि लड़कियों को होते हैं, जो लोग मुझसे पूछती भी हैं, लड़कियां मुझसे पूछती भी हैं, तो ये कुछ डाउट्स और उनके सॉल्यूशन थे। तो अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा, कुछ भी नया लगा, कुछ भी सीखने को मिला, तो वीडियो को प्यार दीजिएगा। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद एंड प्लीज स्टे ट्यून्ड।